आज आपसे बात कर रही हूँ कि आप अपनी इच्छा कैसे पूरी करें और मैनिफेस्ट कैसे करें। ये है पार्ट 2, सिजिल्स कैसे बनाएं, क्या होता है sigil, अपनी विश कैसे फुलफिल करें। लास्ट वीक आपसे SHARE करा मैंने ये अनूठा तरीका, आज बात करते हैं ये दूसरे तरीके की। Hi everyone, this is Jaya Karamchandani, welcome to Invincible Passion Talk Show. Sigil का अनूठा तरीका आप जिससे अपनी विश पूरी कर सकते हैं, इच्छाएं पूरी कर सकते हैं और मैनिफेस्ट कर सकते हैं। बहुत ही आसान, सरल लेकिन पावरफुल तरीका है। पिछले हफ्ते SHARE करा आपके साथ इसका पार्ट 1, आज इस पार्ट 2 में SHARE कर रही हूँ ये दूसरा तरीका। इससे पहले कि SHARE करूँ, जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और हाँ, पिछले एपिसोड देखने के बाद आपने कौन सी इच्छा का sigil बनाया, क्या रिजल्ट्स देखे, वो भी हमारे साथ SHARE करें। चलिए आज देखते हैं ये दूसरा तरीका। पार्ट 2 में कि sigil कैसे क्रिएट करते हैं खास तौर पर, और आप कैसे अपनी विश पूरी कर सकते हैं सिजिल्स के जरिए। आज ये एक दूसरा तरीका SHARE कर रही हूँ। अब इसके लिए आपको करना क्या है, रूल्स वैसे ही रहेंगे कि आप अपनी एक विश को, अब आपकी कोई एक विश है, आप दिन में 10 दफा 10 विशेस नहीं लिखेंगे। एक अपनी विश लीजिए, एक इच्छा लीजिए, जैसे ये है I am abundant, English में लिखा आपने, उसको एक हफ्ते तक गैप दीजिए किसी और नई विश, नई sigil के लिए। I am abundant आपने लिखा। अब ऐसे ही ये यहाँ पे वैल्यूज हैं, जैसे अंक 1 से लेके 8 तक है। अंक 1 के लिए ये लेटर्स हैं, अंक 2 के लिए ये हैं, 3 के लिए ये, 4, 5, 6, 7, 8। अब इस वाक्य में I am abundant, rule वही है, आप वावल्स हटाएंगे, ए ई आई ओ यू, जैसे आई हट गया, ए हट गया, फिर से ए हट गया, यू हट गया, ए हट गया। अब आपने एम लिखा, बी लिखा, ये एन लिखा, डी लिखा। यहाँ पे एन दोहराया गया है तो दोहराए हुए अल्फाबेट्स को यूज नहीं करना, हमने हटा दिया, बचा टी। अब एम इस टेबल में देखें, एम की किस अंक के नीचे आया है, उसका अंक क्या है, 4। बी के लिए अंक है 2, एन इन सारे लेटर्स के लिए अंक है 5, तो यहां एन आया तो हमने 5 लिख दिया। फिर आया डी, अब देखिए डी 4 के नीचे आया है, हमने 4 लिख दिया। अब टी, टी की भी वैल्यू है 4। अब आपके पास आगे ये अंक, अब यहाँ पे आप ये जो देख रहे हैं ये है अंक 5, तो इनको आपको जोड़ना है जिस सीक्वेंस में लिखा है। अब जैसे 4 से शुरू हुआ, 2 पे गया, यहाँ लाइन ड्रॉ करिए। अब 2 से ये चीज 5 पे आई, 5 से ये चीज 4 पे आई, 4 पे यहाँ ऑलरेडी है। अब आपने क्या करा, उसके बाद काले रंग की पेन या शार्पी से आपने ये sigil को ड्रॉ करा।
अब जैसे ये sigil है, अब आप इस आकार को काट लें। ये हो गया आपका sigil, I am abundant, मैं समृद्ध हूं उसका। जब आप ये sigil यानी ये पैटर्न सिंबल ड्रॉ करते हैं, इसको आप काट लें, ये हो गया बनाना। अब इसको आपको एक्टिवेट करना है। एक्टिवेट करने के लिए आप अपने इसे हाथों से उठाएं और महसूस करें। अब आप इसे अपनी एनर्जी दे सकते हैं। उस वक्त के बारे में सब सोचें, जैसे आपकी लॉटरी लगी, अचानक से आपने एक्सपेक्ट नहीं किया था, तो आपको कैसा अनुभव हुआ, गूज बम्स आए, तो वो जो अनुभव हुआ वैसा ही सोचते हैं और इसको अपने हाथ से महसूस करें। या जब आपको पसीना आया, आप भाग दौड़ कर रहे थे या थके थे, उस पसीने से आपका ये एक्टिवेट होगा। और नहीं तो शांत मन से बैठें, गहरी सांस लें अंदर और फिर सांस बाहर छोड़ें। महसूस करें अपने थर्ड आई चक्रा पे एनर्जीज को और इसको महसूस करें साथ में कि आप एक्टिवेट कर रहे हैं पूरी इंटेंशन के साथ। अब आप इसके बाद आपको करना क्या है, इसको आपको डिस्ट्रॉय करना है। डिस्ट्रॉय करने का मतलब होता है आपने अपनी इच्छा को पूरे भरोसे के साथ यूनिवर्स में वापस भेज दिया। अब ये काम ईश्वर का है, आपकी इच्छा को कैसे किस जरिए के थ्रू पूरी कराएगा। तो पहला तरीका तो है आप इसे जला दें और इसके जो एशेस राख निकले पानी में बहा दें। दूसरा तरीका है इसी sigil को आप पानी में बहा दें। तीसरा तरीका है आप इसे किसी पौधे मिट्टी में डाल के बरी कर दें। चौथा तरीका है ये आकार यानी ये sigil आप किसी कैंडल पर बनाएं और वो मोमबत्ती जल जाने दें, तो वो जल जाएगी तो ये शेप भी काले रंग का उसके साथ जल जाएगा, तो वो माना जाता है वो डिस्ट्रॉय हो गया। ये था दूसरा तरीका भी जिससे आप sigil बना सकते हैं, अपनी डिजायर्स को पूरी कर सकते हैं। रूल है सेम कि आप एक वक्त में एक हफ्ता दीजिए अपनी इच्छा को, छोटी इच्छाओं से शुरू करिए और वास्तविकता का ध्यान रखते हुए ही अपनी विशेस क्रिएट करें। दूसरों को हानि पहुंचाने की दृष्टि से किया गया sigil हानिकारक आपके लिए होता है। ये इंटेंशन पॉजिटिव होनी चाहिए। मुझे बताएं कमेंट्स में कि आपने कौन सा sigil क्रिएट किया। उम्मीद करती हूँ ये दूसरा तरीका जानने के बाद आप अपनी कुछ और ही विशेस के लिए sigil बनाना शुरू करेंगे। पर ध्यान रखिएगा ये पावरफुल पॉजिटिव तरीका है। किसी को हानि पहुंचाने के इरादे से बनाया गया sigil पूरा नहीं होता, व्यक्ति व्यक्ति विशेष को खुद ही हानि होती है। ईश्वर महसूस करता है अच्छाई या बुराई को। व्यक्ति जो दूसरे को भेजता है अगर गलत है वो वापस पलटकर उसी के पास आती है। ये sigil बहुत ही पावरफुल तरीका है, रिचुअल है, इंटेंशनल सिंबल है जिससे आप अपनी इच्छाएं पूरी कर सकते हैं। जल्दी से कमेंट्स में बताएं कि आपको आज के इस एपिसोड की कौन सी बात अच्छी लगी और हाँ, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ SHARE करना ना भूलें। See you soon.